नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय की पत्रकारिता एवं जनसंचार की क्लासेस में। विद्यार्थियों, एक लंबे समय से हमारी मुलाकात नहीं हो पाई थी, जिसका कारण कोविड या कोरोना काल की चुनौतियाँ चल रहा था, परंतु हम आपके साथ हैं और आपको जो भी पढ़ने में असुविधा आ रही है वो लगातार हम काउंसलिंग के माध्यम से, फ़ोनों के द्वारा, फ़ोन से या किसी भी गतिविधियों से आप तक जुड़े हुए हैं। हम लोग ऑफिस में भी रहते हैं, आपको जो भी दिक्कत हो आप कभी भी पूछ सकते हैं। आप सबकी दिक्कतों के साथ में जो मेरे पुराने वीडियोस हैं उनको देखते हुए आज की मैं एक मैं नई क्लास लेने आई हूँ आपके बीच में। प्यारे बच्चों और विद्यार्थियों, एक चीज़ मैं आपसे कहना चाहूँगी कि जो हमारा मीडिया स्टडी का COURSE है या जो हमारा पत्रकारिता एवं जनसंचार का COURSE है वो आपस में काफ़ी मिला हुआ है। अगर हम किसी एक धारा या विधा को पढ़ते हैं तो फिर हमें दूसरे के बारे में भी जानकारी होती रहती है या फिर होनी चाहिए। इसलिए आज की जो मैंने क्लास ली है, एक हमारा नया COURSE जो है पूरा फुल फ्लेज COURSE में है, electronic media and film production पे, जो कि एक वर्ष का डिप्लोमा है, उसके बारे में मैं क्लास लूँगी। उससे पहले मैं कुछ चीज़ें आपको बता देना चाहती हूँ कि जब बात मीडिया इंडस्ट्री की होती है तो जैसा कि मेरा जो पहला लेक्चर है, आप चाहें तो यूट्यूब के इसी विश्वविद्यालय के चैनल पर जाके देख सकते हैं, जिसमें मैंने करियर की संभावनाएँ और चुनौतियों के बारे में बात की थी। ये बताया था कि कहाँ-कहाँ पे विकल्प मिलते हैं। उसी में एक बात आती है फिल्मों की भी। तो कई बार हम फिल्मों को अलग से भी पढ़ते हैं मीडिया स्टडी के COURSE के नाम से, और कई बार हम इसको मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन के रूप में या संचार के जन माध्यम के रूप में भी फिल्मों का अध्ययन करते हैं। तो जो आज की क्लास है उसमें मैं आपको एक प्रारंभिक जानकारी दूंगी हमारे विश्वविद्यालय में चलने वाले इस COURSE के बारे में कि फिल्मों पर आधारित जो एक वर्षीय COURSE चल रहा है, पीजी डिप्लोमा चल रहा है, वो क्या है, उसमें क्या-क्या पढ़ाया जाता है और इसको करने के बाद आप क्या-क्या सीख सकते हैं। साथ ही आज के इस व्याख्यान में आप यह समझ पाएंगे कि फिल्म पत्रकारिता या जो फिल्म के विषय होते हैं उसके बारे में, ऐसा नहीं कि ये COURSE सिर्फ फिल्म पत्रकारिता के स्टूडेंट्स के लिए या जो पीजी डिप्लोमा कर रहे हैं electronic media and film production में, ये उनके लिए उपयोगी है। ये सभी पत्रकारिता के विद्यार्थियों के लिए एक उपयोगी क्लास होगी, जिससे वो ये समझ पाएंगे कि फिल्मों की जानकारी कैसे होती है, क्या होती है। और अगले कुछ लेक्चर्स के माध्यम से मैं इस पूरे COURSE को, इस पूरे मॉड्यूल को ख़त्म करने का प्रयास करूंगी और आपके संभावित सवालों का जवाब भी दूंगी।
तो आज मैं बात करूंगी हमारे विश्वविद्यालय में चलने वाले ये जो फिल्म डिप्लोमा का COURSE है PGDEM S F P, इस COURSE के बारे में, यानी कि PG diploma in electronic media and film production का। यह हमारा प्रोग्राम कोड 213 के अंतर्गत चलता है, जो कि एक वर्षीय COURSE है और इसको अगर आप किसी कारण से एक वर्ष में नहीं पूरा कर पाते हैं तो आपको अधिकतम तीन साल तक का अवसर मिलेगा इस COURSE को पूरा करने का। ये एक पूरा एनुअल COURSE है, एनुअल प्रोग्राम है। आप इसमें जब एडमिशन लेते हैं तो इसके एक साल बाद आपको जो है इसके पेपर्स को देना पड़ता है। इस COURSE में हमारे पांच पेपर्स चलते हैं जो आपको पढ़ने होंगे। पहला PAPER है मीडिया कॉन्सेप्ट्स एंड प्रिंसिपल्स का, जिसमें हम आपको मीडिया की बेसिक जानकारी, मीडिया क्या है, कैसे है और किन-किन कॉन्सेप्ट्स या प्रिंसिपल्स की बात करते हैं उसके बारे में बताते हैं। इनके बारे में मैं विस्तार से अगले मॉड्यूल्स में आपको और बताऊंगी जानकारी। दूसरा PAPER हमारा film introduction principles and history का है, जिसमें कि हम पूरा भारतीय फिल्मों का, विश्व की सिनेमा का या जो भी फिल्म जगत की कहानियां हैं उनके इतिहास, उनके जो भी वैचारिक पृष्ठभूमि है, जो उनके बनने की संभावनाएं, संकलन है, उन सब के बारे में अध्ययन किया जाता है। तीसरा PAPER में आपको बताया जाता है Film Production के बारे में, यानी कि Film Production के लिए किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है, आप कैसे इन चीज़ों को कर सकते हैं, इसकी जानकारी दी जाती है। चौथा PAPER हमारा फिल्म प्रबंधन अर्थात फिल्म मैनेजमेंट से जुड़ा हुआ है, जिसमें फिल्म मैनेजमेंट की जो बुनियादी बातें हैं कि कैसे हम एक जब फिल्म को बनाने की शुरुआत करते हैं तो कैसे उसका प्रबंधन करना चाहिए, कैसे उसका मैनेजमेंट करना चाहिए, उन सारी चीज़ों की पूरी विस्तृत जानकारी दी जा रही है। और पांचवा PAPER जो है आपका, यह अलग-अलग मॉड्यूल्स के तहत आपको फिल्म एंड Electronic Media की विस्तार से और विस्तृत जानकारी देता है। तो इस जब आप COURSE को करेंगे तो आपको बहुत सारी नई चीज़ें जानने को मिलेंगी और ये COURSE मैं बताना चाहूँगी उन विद्यार्थियों के लिए विशेष रूप से प्रेरणादायक होगा या महत्वपूर्ण होगा जो कि आज फिल्म जगत में जुड़े हुए हैं, कई सारे कार्य कर रहे हैं, जिनके पास सैद्धांतिक जानकारियाँ तो बहुत सारी है, कम उम्र में वो मुंबई चले गए हैं या फिर उनके पास कई अनुभव हैं, कैमरे के अनुभव हैं और कई सारी चीज़ें हैं और वो धीरे-धीरे आजमाना चाहते हैं हाथ अपना वेब सीरीज़ की दुनिया में, Film Production की दुनिया में, या फिर वो आजमाना चाहते हैं सीधे-सीधे बॉलीवुड में। आप सब दोस्तों जानते हैं कि फिल्म इंडस्ट्री में इस वक्त कितना स्कोप है, जितना ही स्कोप है उतनी ही चुनौतियाँ हैं। तो हमारे विश्वविद्यालय में चलने वाला यह COURSE आपको एक धरातल की पृष्ठभूमि के तहत बताता है कि भारतीय फिल्म सिनेमा का क्या इतिहास रहा है, इसमें हम कैसे कार्य कर सकते हैं और इसकी जो भी अध्ययन सामग्री है वो सब आप तक पहुंचती है, आप उनको पढ़ते हैं, उन पे आधारित PAPER देते हैं और लिखित परीक्षा के बाद आपको एक प्रमाण पत्र प्रस्तुत दिया जाता है, एक सर्टिफिकेट दिया जाता है कि हाँ अब आपने पीजी डिप्लोमा कर लिया है और यह COURSE आपको आने वाले समय में किसी भी तकनीकी पद के लिए या फिर जो लोग फिल्म की जानकारी रखते हैं उनके लिए उपयोगी होता है।
दूसरी वह श्रेणी हो सकती है जिन्होंने जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन का COURSE किया हुआ है, वो अलग से चाहते हैं कि नहीं मुझे फिल्म के बारे में एक विस्तार से जानकारी चाहिए और मैं इसको अपना एक स्पेशलाइज्ड PAPER बनाना चाहता हूँ, तो वो भी इस PAPER को ले सकते हैं क्योंकि उनके लिए काफ़ी जानकारी और संभावनाएं रहती हैं। मेरे ऐसे कई पुराने विद्यार्थी रहे हैं, साथी रहे हैं जिन्होंने फिल्म पे पीएचडी की हुई है या जो पत्रकारिता एवं जनसंचार पे हैं लेकिन उनका कई सारा और भी स्कोप है, उन्होंने कई फिल्में बनाई हुई हैं और उस सारी चीज़ों में काम कर रहे हैं, तो उनके लिए भी ये COURSE जो है उपयोगी हो सकता है। तीसरा, ये COURSE उन विद्यार्थियों के लिए उपयोगी है जिनका रुझान फिल्मों में है। जी हाँ दोस्तों, विद्यार्थियों, कभी-कभी हर चीज़ का मकसद सिर्फ डिग्री पाना नहीं होता है। अगर हम बात करें फिल्मों की तो फिल्में एक ऐसी प्राथमिक पाठशाला है जो कि बैठे-बैठे आपको एक पूरे सपनों की दुनिया में ले जाती है और आपको पूरा विस्तार से बताती है कि कैसे किसी समस्या की क्या संभावनाएं हो सकती हैं, क्या उसके आयाम हो सकते हैं और हम कैसे उसको प्रस्तुत कर सकते हैं। एक बहुत बड़े डिसिप्लिन के रूप में फिल्म इंडस्ट्री उभर रही है। फिल्म स्टडीज़ भी वैसे ही, जिसकी शुरुआत journalism and mass communication course के तहत हुई थी, मास कम्युनिकेशन के डिसिप्लिन में ही हुई थी, क्योंकि कहीं ना कहीं जब हम जर्नलिज्म को पढ़ते हैं जो कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के आया, एक डिसिप्लिन के रूप में उभरा, एक अनुशासन के रूप में उभरा, और वही प्रश्न पत्र जो है जब धीरे-धीरे विस्तार पाने लगा और सिनेमा के विशेषज्ञों ने कहा नहीं अब आवश्यकता है इसे एक समृद्ध रूप से एक सामग्री देने की, एक अध्ययन देने की, तो कई विश्वविद्यालयों ने अलग से फिल्म स्टडीज़ के जो हैं कोर्सेस चलाने शुरू किए। कई जगह फिल्म को एक PAPER के रूप में मास कम्युनिकेशन के तहत ही पढ़ाया जाता है। कई जगह फिल्म स्टडीज़ के अलग से COURSE चलते हैं। अब तो कई सारे ऐसे फिल्म इंस्टीट्यूट भी खुल चुके हैं, चाहे आप पुणे का नाम ले लीजिए या कोलकाता के Satyajit Ray institute film institute की बात कर लीजिए, जहाँ पे पूरा विस्तार से अलग से फिल्मों के बारे में बताया और समझाया जा रहा है। उसी कड़ी में उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय का यह COURSE जो है काफ़ी लुभावने के साथ-साथ काफ़ी जानकारी देने वाला है, जो कि आपको फिल्म के जुड़े अनेक पहलुओं को आपके सामने रूबरू करता है, आपको बताता है और आपको इससे एक परिचित होने का अवसर देता है। क्योंकि जो विद्यार्थी या आप विद्यार्थियों की बात भी छोड़ दीजिए, कई सारी ऐसी हाउसवाइफ्स हैं, कई सारे ऐसे लोग हैं जो ग्रामीण अंचलों में भी रह रहे हैं, ऐसी जगह रह रहे हैं जिन्होंने कुछ पढ़ाई तो नहीं की लेकिन उनके पास अनुभव की बहुत पाठशाला है। वो अपनी बातों से, अपने अनुभवों से, और कई ऐसे लेखक भी हैं जिनकी लेखनी में दम है लेकिन उसको वो पर्दे पे उतारने का रास्ता और जरिया तलाशते हैं। दोस्तों, इस वक्त यूट्यूब ने या ऐसे कई सारे अल्टरनेटिव मीडिया ने हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म उपलब्ध करा दिया है। फेसबुक हैं, इंस्टाग्राम है, रील्स हैं, ऐसे बहुत सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, कई सारे चीज़ें और भी हैं कि जिनमें आप छोटे-छोटे वीडियोस बना के, छोटी-छोटी चीज़ें बना के आप अपने आप को एक प्रख्यात रूप में विकसित कर सकते हैं, अपनी रुचियों को विस्तार कर सकते हैं। तो जिसकी भी फ़िल्मों में थोड़ा भी रुझान है, लगाव है और वह एक ऐसे COURSE की तलाश में है जिससे कि कुछ फ़िल्मों के बारे में जानकारी मिल सके, तो हमारा यह COURSE बहुत ही उपयोगी है आपके लिए। विद्यार्थियों, मैं अपने विद्यार्थियों को दोस्त ही कहती हूँ, क्योंकि फ़िल्म इंडस्ट्री एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा जगह, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ के जब तक हम अपने मनोभाव को नहीं समझ सकते हैं, हम ऑडियंस या दर्शकों के मनोभाव को नहीं समझ सकते हैं, एक अच्छे पृष्ठभूमि के साथ एक अच्छे संवाद को नहीं समझ सकते हैं, तब तक हम एक अच्छी फिल्म का निर्माण नहीं कर सकते हैं। ये बात तो होती है आपके पटकथा लेखन की कि किसी भी फिल्म को अच्छे बनाने के लिए संवादों की बहुत आवश्यकता होती है। आज भी अगर हम कहते हैं कितने आदमी थे, तो हमारे दिमाग में शोले फिल्म की एक पृष्ठभूमि पूरी आ जाती है। इतने सशक्त बात, कुछ भी होता है तो कहता मेरे पास तो माँ है। ऐसे जो भी संवाद थे या ऐसे जो भी दृष्टिकोण थे, कहीं ना कहीं हमारे मन में एक छाप छोड़ देते हैं। तो कैसे संवादों को पटकथा में डालना है, कैसे पटकथा में संवाद को लिख के आगे बढ़ाना है। और फिल्मों में सिर्फ उन्हीं चीज़ें नहीं होती हैं, गीत, संगीत, लाइटिंग इफेक्ट्स, कैमरा, प्रोडक्शन, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको लेके करना पड़ता है। और ये एक ऐसा समुद्र है जिसमें जितने गोते लगाएँगे उतने मोती पाएँगे। अर्थात दोस्तों, आपको सिर्फ यह COURSE कर लेने से आपके अंदर वो सारी ज्ञान की जो इच्छाएँ हैं वो तो समाप्त हो जाएँगी, लेकिन अगर आप वास्तव में एक अच्छी फिल्म का निर्माण करना चाहते हैं तो आपको अपने प्रयास भी करने होंगे। लेकिन हाँ, निश्चित ही यह COURSE जो है आपको एक ऐसी धरातल की पृष्ठभूमि दे देगा कि जो कि आपको इन सारी चीज़ों के बारे में, बुनियादी बातों के बारे में बताना शुरू करेगा। एक और चीज़ देख रहे होंगे आप यूट्यूब पे या जो भी रियलिटी शो आ रहे हैं, उसमें आजकल एक बहुत पॉपुलर कैटेगरी जा रही है फिल्म समीक्षा की। आप देखते होंगे कि आपको कुछ भी नहीं करना, लेकिन आप एक अच्छे फिल्म समीक्षक बनना चाहते हैं। हर प्रसिद्ध, चाहे प्रिंट मीडिया हो, चाहे Electronic Media हो या यूट्यूब हो, सोशल मीडिया हो, फिल्म रिव्यू की बहुत डिमांड्स आ रही हैं। फिल्में पर्दे पे चलेंगी या उतरेंगी, फिल्मों का क्या भविष्य होगा, यह कहीं ना कहीं उनको मिले स्टार से भी निर्धारित होता है। कभी-कभी बहुत अच्छी फिल्म्स होती हैं, बहुत अच्छे उनके कलेक्शंस होते हैं, बॉक्स ऑफिस पे हिट होने लायक होती हैं, लेकिन उसको इतने अच्छे रिव्यू नहीं मिल पाते हैं, इतनी अच्छी पहुंच नहीं मिल पाती है कि दर्शक उस तक पहुंच ही नहीं पाते हैं। ऐसी कई सारी ऑफबीट फिल्में हैं जो वर्तमान में कोरोना के संकट की वजह से ओटीटी प्लेटफॉर्म पे आई और बहुत ही अच्छी फिल्म थी। हाल ही में आई फिल्म पगलेट हो या राम प्रसाद की तेरहवीं हो, ऐसी बहुत सारी फिल्में हैं जिन्होंने सामाजिक पृष्ठभूमि की कहानियों को ना सिर्फ पर्दे पे दिखाया और उकेरा है, बल्कि हर एक आम इंसान के।
अगर आप फिल्मों की बात करें तो दम लगा के हईसा में भी कुछ ऐसी कहानी थी, जब आप उसकी कहानी की पृष्ठभूमि पर जाएं, क्योंकि अभी हम बात कर रहे हैं पटकथा वाले की, इन सारे प्रश्नों पे, इन सारे व्याख्यानों पे हम धीरे-धीरे अलग मॉड्यूल्स में और अलग चीज़ों में जाएंगे और विस्तार से मैं आपको बताऊंगी। लेकिन आज सिर्फ आपको इस COURSE का परिचय दे रही हूँ कि इस COURSE को जानने के बाद आप क्या-क्या समझ सकेंगे, क्या-क्या कर सकेंगे। इसलिए हम आपको सिर्फ एक जानकारी दे के, एक झरोखा दिखा के आपको इससे रूबरू कराते हुए ले जा रहे हैं। तो जब हम इन फिल्मों को देखते हैं तो उनकी समीक्षा लिखने का भी मन करता है और उनको पढ़ने का भी मन करता है। कभी-कभी फिल्म की अच्छी समीक्षाएं, अभी हाल ही में दो फिल्में रिलीज़ हुई, एक 83 और दूसरी फिल्म पुष्पा। फिल्म पुष्पा ने बॉक्स ऑफिस पर करोड़ों रुपए कमाए और 83 उसके सामने कहीं ना कहीं थोड़ी धूमिल पड़ी, जबकि वास्तव में फिल्म 83 इतनी शानदार और अच्छी थी जो भारत की वह जीत, अगर आप सबको याद होगा दोस्तों, तो हमें क्रिकेट का वर्ल्ड कप मिला था। वह ऐतिहासिक क्षण हम सबके दिलों में बसा हुआ है, हमारे लिए गौरव के पल हैं, जिसमें अभिनेताओं ने इतनी अच्छी एक्टिंग की, जिसमें इतनी अच्छी कहानी, इतने अच्छे डायलॉग्स और इतनी अच्छी फिल्मों के बाद भी कोरोना के संकट में वह फिल्म दर्शकों तक उस रूप में नहीं पहुंच पाई जिस रूप में उसे पहुंचना चाहिए था। तो ये कहीं ना कहीं फिल्म समीक्षकों के द्वारा उसका अनदेखा करना या कोरोना काल की चुनौतियां थी। तो ऐसे में अगर आप किसी फिल्म के बारे में अच्छा रिव्यू देते हैं, अच्छा कमेंट्स करते हैं, तो आपका निश्चय ही मन करता है कि हम उस फिल्म को जाके देखें और हम उस फिल्म के बारे में प्रचार प्रसार भी करें, क्योंकि कहीं ना कहीं फिल्में, अगर हम बात करें, राज कपूर को याद करें तो जितना भारत उनसे प्यार करता था उतना ही रूस की जनता उनसे प्यार करती थी। उनका गाना फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, सिर पे लाल टोपी रूसी, अब क्या उन्होंने जो गाना गाया, जो उन्होंने वो सारी चीज़ें की, वो कहीं ना कहीं तो जो फिल्मों की समीक्षा की जब हम बात करते हैं तो हमें ये भी सीखना पड़ेगा कि किसी एक फिल्म को देखने का क्या दृष्टिकोण होता है, किस तरह से हम उसके बारे में लिख सकते हैं। तो जो भी हमारे आम पत्रकार हैं, आम पत्रकार इन the sense कि जो भी मीडिया में, मेन स्ट्रीम मीडिया से जुड़े हुए हैं या लिख रहे हैं, अगर उन्होंने थोड़ा भी रुझान फिल्म में है और वो एक अच्छा लिख सकते तो निश्चय ही उनका एक अच्छा समालोचना, एक अच्छे समीक्षक के रूप में वो ना सिर्फ अपनी पहचान बना सकते हैं, बल्कि इस COURSE में को करने के उपरांत वो एक अच्छे फिल्म समीक्षक भी बन सकते हैं। इसका एक और लाभ है वो जो मैंने बताया आपको कि जो भी विद्यार्थी फिल्म जगत से जुड़ी पीएचडी कर रहे हैं उनके पास एक अतिरिक्त COURSE आ जाएगा। हमारे ही विश्वविद्यालय के पूर्व छात्र हैं डॉक्टर मनीष जैसल, जिन्होंने ये COURSE किया और अभी वो बहुत अच्छा कर रहे हैं। उनकी दो किताबें सेंसरशिप पे आ चुकी हैं जो कि अमेज़ान और यूट्यूब पे भी पड़ी हुई हैं। तो वैसे बहुत सारे हमारे ही विश्वविद्यालय के विद्यार्थी हैं जिन्होंने फिल्म पे पीएचडी की, लेकिन अपने ज्ञान को विस्तार करने के लिए डॉक्टर मनीष जैसल जी के जैसे लोग जो हैं, जो अनुभवी लोग हैं, जो जानते हैं कि चाहे हम कितनी भी सोर्स COURSE कर लें लेकिन हमें डिग्रियों की ज़रूरत पड़ती है और विशेषज्ञ बनना पड़ता है। तो उन्होंने जितने अच्छे से फिल्म सेंसरशिप के बारे में दिखाया, बताया और किया है, ऐसे बहुत सारे अलग अलग विद्यार्थी मिलेंगे जो फ़िल्म से रिलेटेड काम कर रहे हैं और पीएचडी भी कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने इस कोर्स को करके इस कोर्स का लाभ उठाया और उत्तर प्रदेश राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के लिए वो सभी विद्यार्थी गौरवपूर्ण विद्यार्थी हैं। वो गौरवपूर्ण क्षण है जब उन विद्यार्थियों ने यहाँ से अनुभव लिया और यहाँ से डिग्री ली और उसके बाद वो जाके अध्ययन कर रहे हैं, कहीं क्षेत्र में अच्छा काम कर रहे हैं, तो हम सबको भी खुशी होती है कि नहीं, हमारे विद्यार्थी अच्छे निकल रहे हैं और निश्चय इस कोर्स का लाभ उठा रहे हैं। तो आप जब इस कोर्स को करेंगे तो जैसा कि मैंने बताया, आप लेखन के क्षेत्र में आगे जा सकते हैं, पटकथा स्क्रिप्ट लिख सकते हैं, फिल्म समीक्षा लिख सकते हैं और साथ ही साथ में आपको मैं <clears throat> आने वाली क्लासेस में ये भी बताऊंगी कि कैसे जब हम एक फ़िल्म को एक आम तरह से देखते हैं और एक विशेषज्ञ की दृष्टि से देखते हैं तो कैसे उसमें अंतर पाया जाता है। अभी हाल ही के दिनों में आ, मैंने फ़िल्म हाफ गर्लफ्रेंड देखी और आप सब ने देखी होगी, जो कि चेतन भगत के उपन्यास पे आधारित है और बहुत ही अच्छे से फिल्माया गया है, जिसके गाने भी फेमस रहे। सबने इसको हिंदी और बिहार की पृष्ठभूमि से जोड़ के, हिंदी और इंग्लिश की समस्या से जोड़ के देखा, लेकिन उसमें एक बहुत छोटा सा दृष्टिकोण था जो एक फिल्म समीक्षक के रूप में कहीं ना कहीं हम मैं देख पाई, मैं समझ पाई, वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी अपने उस अनुभव को कि उसमें सिर्फ तीन सीन थे फिल्म में जिन्होंने महिलाओं के प्रति होने वाली हिंसा को पर्दे पर एकदम उभार के रख दिया था। वो तीन फिल्म के सीन थे जब फिल्म अभिनेत्री जो भी जाती हैं अपने घर में और उनके श्रद्धा कपूर जी के जीवन में जो भी उनके अनुभव गुजरते हैं फिल्म किरदार के रूप में, जब उनके अनुभव गुजरते हैं और वो ये देखती हैं कि उनके साथ कुछ एक राज है, कुछ एक सस्पेंस है, दर्शक उस सस्पेंस को जानना चाहते हैं, हीरो भी जानना चाहता है एक माध्यम से। और एक सीन में दिखाया जाता है कि जब वो घर में एंट्री करते हैं उस राज को जब खुलता है तो देखा जाता है कि उनकी माता को उनके पिता पीट रहे हैं, यानी कि कहीं ना कहीं मारपीट होती है घर में। वो घरेलू हिंसा से एक ऐसे परिवार में पली बढ़ी जो कि बहुत अमीर है, बहुत समृद्ध हैं, लेकिन उनके परिवार में घरेलू हिंसा होती है और वह उससे बचने के रास्ता माँ सिर्फ एक बार पलकें झपकाती है और बेटी से कहती है नहीं तुम कुछ मत करो, और वो अपने रूम में जाके वो अकेले संगीत में व्यस्त हो जाती हैं और उस दर्द को संगीत के जरिए मिटाने की कोशिश करती हैं। वो एक पर्दे का चित्रण कहीं ना कहीं दिल को चीर करके रख देता है और ये दिखाता है कि आज भी भारतीय समाज में हम जिन अमीर घरानों की बात कर रहे हैं या गरीब घरानों की बात कर रहे हैं, घरेलू हिंसा कितना बड़ा दंश है, कितनी बड़े दर्द दे जाती है। और इसी फिल्म के दूसरे कथानक को जब हम देखते हैं और दूसरे दृष्टिकोण से देखने की कोशिश करते हैं तो फिल्म का नायक एक गरीब घराने में है, वो बिहार के पृष्ठभूमि से आया है, वो अभिनेत्री जितना अमीर नहीं है, उसके पास इतना पैसा नहीं है, लेकिन उसकी माँ ने जो उसे संस्कार दिए हैं कि वो एक छोटे से जगह पर रह के छोटे से इलाके के स्कूल को डेवलप करने के लिए कैसे वो फंड जनरेट कर सकता है, कैसे वो काम कर सकता है, कैसे वो अपने गांव की लड़कियों को पढ़ा और लिखा सकता है, कैसे वो अपने गांव में शिक्षा का प्रचार प्रसार कर सकता है, उसकी माँ ने उसे ये सीख दी थी। फिल्म जब कहानी के जरिए आगे बढ़ती है तो एक सीन में जब आता है कि अभिनेत्री की किसी और से मैरिज हो जाती है और जब वो लौट के आती है और ये बताती हैं फिल्म के आगे के बढ़ने के बाद कि नहीं मेरा तलाक हो चुका है और मेरे पति भी मेरे ऊपर हाथ उठाता था और उनकी माँ उनको नहीं रोकती थी। फिल्म का यह तीसरा सीन जो है कहीं ना कहीं यह दर्शाता है कि जब घरेलू हिंसा होती है तो घर की महिलाओं का कितना महत्वपूर्ण रोल हो जाता है। और फिल्म का अंतिम सीन जिसमें कि एक सुखद अंत को कहानी प्राप्त करती है और काफ़ी सारे नाटकीय घटनाक्रमों के बाद में उस गांव में एक अच्छा स्कूल भी खुल जाता है और खुद श्रद्धा कपूर जो कि फिल्म में अभिनय कर रही थी, जो मेन अभिनेत्री थी उस फिल्म की, और अर्जुन कपूर उनके एक बेटी होती है और उस बेटी को वो अनुभव देती रहती है कि कभी भी हार से हारना नहीं, हार को हमें हराना है। तो कहीं ना कहीं इस फिल्म की समीक्षा के दौरान कुछ ऐसी बारीक पहलू या कुछ ऐसी तकनीकी चीज़ें दिखी जिन्होंने ये बताया कि यह कहानी कहीं ना कहीं एक पात्र के सिरे को या आगे से दिखाते हुए घरेलू हिंसा की चीज़ को भी दर्शकों को दिखा रही है या बता रही है। फिर एक अलग दृष्टिकोण हो सकता है जो कि हिंदी इंग्लिश परिप्रेक्ष्य को दिखा के ले जा रहा है कि कैसे भाषा में अंग्रेजी भाषा का वर्चस्व है। इसी फिल्म को देखने में गाने का एक अलग परिप्रेक्ष्य हो सकता है। सिनेमेटोग्राफी की अगर बात करें, फिल्म की एक्टिंग की बात करें, तो जब हम फिल्म की जब सारी चीज़ों की करते हैं, जब हम रिव्यू लिखते हैं, जब हम समीक्षा लिखते हैं, जैसे मैं आपसे कह रही हूँ कि ये सिर्फ एक इंट्रोडक्टरी क्लास है जिसमें आपके सवालों के जवाबों, जैसे जैसे आपके सवाल आएंगे उन उन जवाब के आधार पे हमारे आगे के व्याख्यान बनते रहेंगे, हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग व्याख्यान बनते रहेंगे। और उसमें हम आपको ये बताने का प्रयास करेंगे कि कैसे किसी फिल्म के किस भाग को लेकर हम कैसे एक ही फिल्म की कैसे समीक्षा लिख सकते हैं, हम कैसे किसी एक मुद्दे को लेकर उसके ऊपर लिख सकते हैं, हम कैसे किसी एक निर्देशक की बनी फिल्मों के बारे में लिख सकते हैं और हम कैसे उसके बारे में विस्तार कर सकते हैं, कैसे उनको बता सकते हैं। इन सारी चीज़ों के बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे, करेंगे। इसका जो तकनीकी पक्ष है वह भी आपको पुस्तकों के जरिए पढ़ने को मिल जाएगा। बाकी जो लोग तकनीक से जुड़े हुए हैं, फील्ड में जुड़े हुए हैं, एक बहुत ही रोचक COURSE है। अगर आप इस COURSE को करते हैं तो इस COURSE को करने के बाद आपको ये सारी जानकारियाँ और आपके अनुभवों के लाभ के साथ-साथ निश्चय ही आपको एक नया दृष्टिकोण मिलेगा और आप यह जान पाएंगे कि कैसे फिल्मी दुनिया जो है समाज को, कहा जाता है ना कि समाज फिल्मों से बनता है और फिल्में जो है समाज से बनती हैं। एक ऐसा ताना बाना सा है कि हम ये कहना मुश्किल है कि फिल्म से समाज आ रहा है या समाज से फिल्म बन रहा है। इसके कई पक्ष हैं, कई व्याख्यान हैं, कई डिबेट हैं, कई आलोचनाएं हैं, कई विवेचनाएं हैं, जिनको आने वाली क्लासेस में हम लोग पढ़ते रहेंगे और हम लोग उसके बारे में जानेंगे। आज के इस व्याख्यान को ख़त्म करने से पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि आपकी अगली क्लास जो है, आ, मैं आपको फिल्म के इतिहास के बारे में बताऊंगी और उसकी एक छोटी सी झलक के साथ में मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि हमारे यहाँ जो है 1913 में पहली फिल्म आई थी जो कि मूक थी, राजा हरिश्चंद्र। दूसरी 1931 का इतिहास बहुत महत्वपूर्ण है जिसमें फिल्म आई थी आलम आरा, जो कि पहली बोलती फिल्म थी, और 1937 की किसान कन्या जो कि पहली कलर फिल्म थी। ये तो कुछ ऐसे रोचक तथ्य हैं जिनको मैंने आज आपको रूबरू कराया है। आने वाली क्लासेस में आपको फिल्म का क्या महत्व है, क्या इतिहास रहा है, कैसे समाज पे प्रभाव डाल रही हैं और कैसे और कैसे सारी चीज़ें वो चीज़ आ रही हैं, वो सब बहुत अच्छे से इस कोर्स में बताई जाएंगी, की जाएंगी। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार। प्यारे विद्यार्थियों, मैं उत्तर प्रदेश राजश्री टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के प्रयागराज कैंपस में बैठती हूँ। अगर आपको कभी भी कोई सवाल हो, आप मिलना चाहें, कोई भी आपकी जिज्ञासा हो, उनके समाधान के लिए मैं डॉक्टर Sadhana Srivastava आपके साथ हूँ। नमस्कार।